हेलो दोस्तों, मैं malaya jena, मेरा यूट्यूब चैनल में आप लोग को स्वागत है। मैं आज एक नया वीडियो आपको दिखाने वाला हूं, जो आप ESIC bill claim कर रहा है और आपका पैसा नहीं मिल रहा है, आपका बिल में कुछ भूल है, आपको कैसे पता चलेगा मेरा बिल में भूल है और आप कैसे उसको ठीक कर सकता है। चलिए देखते हैं वीडियो का पर। मेरा चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर दीजिए। दोस्तों देखिए, ESI bill आप क्लेम कर रहा है, आपका तीन महीना का बाद आपका पैसा नहीं मिल रहा है तो आपका बिल में कुछ भूल है, आप बिल सेक्शन में पूछ सकता है। और वो बिल काउंटर का सामने जहां पर ESI bill आप डिपॉजिट कर रहा है उसी रूम का सामने लिस्ट चिपका दिया है। मेरे को पता नहीं था, मैं दो बिल डिपॉजिट किया था, मेरा पैसा नहीं मिला था और मेरा तो सारे टाइम पैसा मिल रहा है, अभी क्यों नहीं मिला, इसलिए मैं बिल सेक्शन में पूछा। उन्होंने बताया आप देखिए बाहर में लिस्ट चिपका हुआ है, उसमें आपका नाम है कि नहीं। मैं बाहर में देखा, वो लिस्ट में जो लिस्ट चिपका हुआ था उसी में मेरा नाम है और उसमें सीरियल नंबर, खाता नंबर, नाम और इंश्योरेंस नंबर, इतना पैसा है, सारे डिटेल ये पेपर में लिखा हुआ है। ESI bill room में मैं जाके पूछा, ये खाता नंबर में मेरा क्या भूल है, ये निकला है, मेरा तो सारे टाइम ठीक हो रहा था, पैसा भी आ रहा था, अभी क्या भूल है, मेरा क्या भूल था। देखिए एक लेटर डबल राइटिंग हो गया था, वो इसीलिए रिजेक्ट कर दिया था। बोला इसको आप काट के फिर नया डेट लिखा के आप जहाँ पर मेडिसिन बिल लाया है उसको बोलेगा साइन और स्टाम्प मारने के लिए। सील स्टाम्प और साइन करने का बाद आप यहाँ पर फिर डिपॉजिट करिए, आपका बिल का पैसा मिलेगा। देखिए मैं इसीलिए आप लोग को ये बात बता रहा हूँ क्योंकि मेरा बिल डिपॉजिट तीन महीना हो गया था, मेरे को पैसा नहीं मिल रहा था। मैं बिल सेक्शन में पूछा, मैं पहले वीडियो में भी बताया है, आपका तीन महीना का बिल नहीं मिल रहा है तो पैसा आप बिल सेक्शन में पूछिए आपका क्या भूल है बिल में और उसको ठीक करके देना है। मैं पूछा, उन्होंने मेरे को मेरा भूल बताया, मैं उसको ठीक करके फिर बिल काउंटर में डिपॉजिट किया है, मेरा पैसा फिर तीन महीना का अंदर आ जाने वाला है। इसीलिए आप लोग को बता रहा हूँ, आपका तीन महीना से पैसा नहीं मिल रहा है तो आप कैसे उसको ठीक करके, आप कैसे आपका बिल को चेक करके आप दे सकता है। और ESIC hospital Bhubaneswar से मेरा कार्ड है और मैं भुवनेश्वर का बात बोल रहा हूँ, जिसका भुवनेश्वर का कार्ड है आप लोग को बोल रहा हूँ, पहले जो बिल डिपॉजिट कर रहा था जो काउंटर में, जो रूम में, उसी का सामने ये पेपर चिपका हुआ है और अभी नया जो बिल काउंटर में डिपॉजिट हो रहा है उसमें नहीं है। आप पहले वाला बिल काउंटर को जाइए, देखिए उनका सामने सारे चिपका हुआ है। ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ कैसे चिपका हुआ है। आप इसी टाइप से सारे चेक करके आपका बिल को ठीक कर सकता है। कुछ भी प्रॉब्लम है तो मेरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं आपको ज़रूर आंसर देंगे।